Hello friends, welcome back to the channel और मैं हूं आपका मेंटर Kumar Brajesh. जी हाँ, तो दोस्तों ये जो वीडियो मैं बना रहा हूं, ये वीडियो खास करके बहुत लोगों ने मुझसे पूछा है कि सर क्या आप मुझे बता सकते हैं कि twitter का जो username है वो कैसे चेंज करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल बता सकते हैं, क्यों नहीं बता सकते हैं, बस हम आपके लिए ही तो काम करते हैं। तो चलिए, हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे twitter खुला हुआ है, तो चलिए मैं फटाफट आपको बता देता हूँ यार, दो मिनट की बात है, ज़्यादा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन पहले ये समझ लीजिए कि ये username होता क्या और काम क्या करता है। ये देखिए, अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना तो यहाँ पे आपको डिजाइनर ब्रजेश के नीचे यहाँ पे दिखा रहा है Kumar Brajesh and something number दिखा रहा है। तो कोई भी बंदा अगर आपको सर्च करेगा तो आपकी प्रोफाइल उसको twitter पे नहीं मिलने वाली। ये नंबर डालना पड़ेगा और ये नंबर डालना किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, एक custom username यूज करते हैं, जिससे क्या होता है कि जैसे ही वो डालेगा उस तक आपकी बात पहुंच जाएगी, यानी कि आप उसके अकाउंट तक पहुंचाएंगे। जी हाँ, जैसे आप देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो Facebook डिजाइनर ब्रजेश, या डेफिनेटली अगर आप INSTAGRAM में भी देखेंगे तो Instagram dot com designer Brajesh. इसी तरीके से twitter पे भी होना चाहिए कि भाई Twitter dot com and designer Brajesh. तो बहुत सिंपल है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है मोर में। मोर के अंदर जब जाएंगे तो आपको यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी दिखेगी। आप चले जाइए सेटिंग एंड प्राइवेसी में और यहाँ पे अकाउंट इंफॉर्मेशन बोलकर एक ऑप्शन आ जाएगा आपको, ठीक है। सो आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे अपने जो आपका अकाउंट है ना, ये twitter because बहुत प्रोफेशनल है इसलिए ये बहुत सिक्योर भी रहता है। सो यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड देना है, तो मैंने यहाँ पे पासवर्ड दे दिया और इसको कर दिया कंफर्म। जैसे आप कंफर्म करोगे, ये देखो यहाँ पे मिल गया आपको username. अब इस पे आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आकर आप टाइप कीजिए लाइक डिजाइनर ब्रजेश। लेकिन जब आप देखेंगे ना तो ये देख रहा है, ये बोल रहा है कि डिजाइनर ब्रजेश जो है वो अवेलेबल नहीं है, ठीक है, वो डिजाइनर ब्रजेश जो है वो अवेलेबल नहीं है। अगर हम डिजाइनर ब्रजेश वन कर दें और डिजाइनर ब्रजेश 91 कर दें तो भी देखिए your username must be shorter than 15 characters, 15 characters से कम होना चाहिए। तो अगर मैं डिजाइनर ब्रजेश कर दूं तो ये ले ले रहा है, यानी कि आपका B R A J E S H अगर आप करेंगे तो वो नहीं ले रहा है। और ये अगर नहीं लेगा तो आपको सजेशन यहाँ पे देगा कि आप कुछ इस तरीके का <clears throat> username ले सकते हो। मे भी किसी ने ये पहले से ले रखा है तो आपको ये वाला नहीं लेना है, ठीक है। और या फिर आप ये ले सकते हैं डिजाइनर ब्रजेश वन। जैसे आप डिजाइनर ब्रजेश वन करेंगे तो ये बोल रहा है कि this username not possible. ये देखिए बोल रहा है कि this user name please choose another. तो अब मैं डिजाइनर ब्रजेश कर लेता हूँ, ये डिजाइनर ब्रजेश चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एच हो जाता तो ज़्यादा बेहतर होता, क्योंकि ये क्या है कि हमारे सब जगह पे ये डिजाइनर ब्रजेश के नाम से ही है। अगर मैं यहाँ पे डिजाइनर ब्रजेश को अगर मैं कैपिटल बी कर दूं और इसको अगर मैं कैपिटल डी कर दूं तो क्या ये लेगा? जी नहीं, बिल्कुल नहीं लेगा, क्योंकि designer Brajesh already has been taken. So no issue.
ओके, डिज़ाइनर ब्रजेश है एंड ब्रजेश कुछ इस तरीके से देखिए दिखा रहा है आपका। <clears throat> तो ये नहीं चाहिए मुझे भाई, एंड डिज़ाइनर ब्रजेश तो मुझे देगा नहीं ये बंदा, तो मैं इसको डी कर देता हूँ एंड डिज़ाइनर ब्रजेश ऐसा कुछ कर देता हूँ, नहीं होगा। डिज़ाइनर ब्रजेश वन टू तो नहीं होगा, ये इससे ज़्यादा आपका जगह ले चुका है, ठीक है। सो मैं एक काम और कर देता हूँ, डिज़ाइनर ब्रजेश यही रख लेते हैं, तो हम सेव कर देते हैं। ये देखिए जैसे ही आप डिज़ाइनर ब्रजेश करेंगे ये आपका आ गया, यहाँ पे फ़ोन नंबर वगैरह सब कुछ आपका यहाँ पे वेरीफाइड है। अगर आप ईमेल आईडी को भी चेंज करना चाहते हैं तो अपडेट ईमेल आईडी आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। So it's very simple, okay. और चलिए ये हमारा काम हो गया है कंप्लीट। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से निकल गया और ये देखिए डिज़ाइनर ब्रजेश। अगर मैं अभी यहाँ पे जाऊँ और सीधा टाइप करूँ twitter dot com slash designer B R A J S designer Brajesh, ये देखिए आपका डिजाइनर ब्रजेश खुल गया। So this is very important कि आपको ये कस्टम नेम सेव करके रखना है, ठीक है। Kumar Brajesh, ये अगर INSTAGRAM की कस्टम नेम सेव करना जानते हैं तो आप मेरे चैनल पे चले जाइए, वहाँ पे आपको कुछ पुराने वीडियोस मैंने डाल रखे हैं वो भी मिल जाएगा। FACEBOOK का भी वो सारी चीज़ें मिल जाएगा। और अब मैं आपको डिस्क्रिप्शन के में भी इसका लिंक दे दूंगा और आई बटन में भी लिंक रहेगा आपका, तो आप वहाँ से भी जाकर देख सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और चलिए वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, most important keep learning.